Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग देखेंगे BHDE 144 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिलेक्टिव क्वेश्चन जो आने वाले एग्जाम की दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। यदि इन सभी सवालों को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो एग्जाम के समय में आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, इसलिए इन सभी सवालों को आप जरूर कंप्लीट कर लीजिएगा। जैसे कि आज BHDE 144 जिसका नाम है छायावाद, इसके में से कुछ सवालों को हम सिलेक्ट किए हैं, उसको देखेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे कि इस सेशन में जो ना, मतलब इस सब्जेक्ट में जो ना आपको गद्यांश भी पूछा जाएगा। ओके, गद्यांश के साथ प्रश्नोत्तर भी पूछा जाएगा। तो मैं इसमें जो मैंने सिलेबस देखा तो सिलेबस में देखिए इसमें दो ब्लॉक था, दो खंड था। ठीक है, एक खंड में आपको ज़्यादातर उसमें से आपको प्रश्नोत्तर मिलेंगे, जिसमें से महत्वपूर्ण लेखक जो हैं जैसे सुमित्रा नंदन पंत हो गया, महादेवी वर्मा हो गया, ये सभी जो है ना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहती है हिंदी के सब्जेक्ट में। ये सब बहुत ही अच्छे कवि कवित्री में शामिल हैं। ठीक है, तो इसके बारे में आपको पूछा जाएगा। और बात रही सेकेंड ब्लॉक में, सेकेंड ब्लॉक से आपको गद्यांश पूछे जाएंगे। तो आप सेकेंड ब्लॉक को जो है ना, मैंने उसको देखा तो गद्यांश सिलेक्ट करने योग्य नहीं है, तो मैंने वैसे भी कुछ बता ही दिया है, तो मैं पहले ही बता दिया। तो आपको जो इस तरह से सिलेबस में दिया गया है, ब्लॉक 1 में आपके प्रश्नोत्तर टाइप का पूछे जाएंगे और ब्लॉक 2 में जो ना आपको गद्यांश टाइप से पूछे जाएंगे उससे। ठीक है ना, तो आपको दोनों को फोकस करना होगा और इस सब्जेक्ट में थोड़ी सी खुद से ही मेहनत करना पड़ेगा। ठीक है, तो इस सिलेक्टिव क्वेश्चन भी आपको लिए सिलेक्ट किया हुआ है और इसमें से आएगा ही आएगा, लेकिन यही थोड़ी सी आपको अपने से भी मेहनत करना पड़ेगा वो गद्यांश में। ओके, देखिए कौन कौन से सवाल ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन आएगा, छायावादी काव्य में राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना की अभिव्यक्ति का स्वरूप क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, छायावादी कवियों के प्रति प्रगतिशील तत्वों की विवेचना कीजिए। और गाइज मैं एक सजेशन और दूंगा, आप असाइनमेंट के क्वेश्चन को जरूर कंप्लीट कीजिएगा। वैसे मैंने इसमें ऐड भी कर दिया है, फिर भी आप सभी जो ना उसमें भी देख लीजिएगा गद्यांश किस टाइप से पूछे जाते हैं और किस तरह से प्रश्नोत्तर पूछे जाते हैं। ठीक है, उससे भी आपको काफ़ी हद तक हेल्प मिलेगी। ओके, जरूर देख लीजिएगा, मेरी बातों को मानिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, छायावाद की अंतर्वस्तु पर लेख लिखें, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, जयशंकर प्रसाद के महाकाव्य कामायनी के चिंता सर्ग के मूल स्वर को रेखांकित कीजिए। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य की मूल संवेदना को स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जाएगा आपका, निराला काव्य की अंतर्वस्तु लिखें। और नेक्स्ट क्वेश्चन जाएगा, सुमित्रा नंदन पंत के काव्य में अभिव्यक्त प्रकृति सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। ये सभी आप समझ सकते हैं हिंदी में कितने योगदान है इन सभी का। सुमित्रा नंदन पंत हो गया, महादेवी वर्मा हो गया, त्रिपाठी जी हो गया, निराला जी हो गया, ये सब जो है ना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसको इग्नोर नहीं कीजिएगा, इसको ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन जगह पर पंत की काव्य चेतना की विकास पर निबंध लिखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन जाएगा आपका महादेवी वर्मा की काव्य की भाषा की विशेषताएं बताइए, ये इंपॉर्टेंट रहेगा तो इसको देख लीजिएगा। महादेवी वर्मा के काव्य में नारी चेतना को व्यक्त कीजिए, ये इंपॉर्टेंट रहेगा तो इसको देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जाएगा आपका चिंता सर्ग का वाचन एवं विश्लेषण। जैसे ये देखिए, ये सब जो ना आपका ब्लॉक 2 का है, ये सब जो आपके स्क्रीन पे देख रहे हैं चार, ये आंसू के विषय वस्तु पर प्रकाश डालें, इसको देख लीजिएगा। उसके संध्या सुंदरी कविता का क्या महत्व है, जागो फिर एक बार कविता का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए, ये देख लीजिएगा। ये सब जो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। देखिए, और मैंने इतना ही अभी सेलेक्ट किया है क्योंकि इसमें जो ना आपको ब्लॉक 2 में मैंने देखा वो सेलेक्ट योग्य नहीं है, क्योंकि गद्यांश है, गद्यांश में ये तो कहाँ से पूछेगा, कौन से लाइन पूछे जाएगा, तो इसको हम लोग सही में सही बता रहे हैं तो नहीं समझ पाएंगे। और आपको मैं यही सजेशन दूंगा कि आप असाइनमेंट के क्वेश्चन जरूर करके जाना, इसमें काफ़ी हद तक हेल्प रहेगी, ठीक है। और ये बाकी के जितने भी सवाल हैं इसको ज़रूर देख लीजिएगा, आपके अच्छे जाएंगे एग्जाम, मैं बोल रहा हूँ बहुत अच्छे जाएंगे, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, तो आप इतना इतना सारा कर लेते हैं तो आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और बस ब्लॉक 2 को आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, वो गद्यांश टाइप से हैं, तो सारे के सारे चीज़ें ना जैसे यूनिट 6 से 13 तक आपके इस तरह से ही पूछे जाएंगे। ओके, उसके बाद जो है ना अंडर 5 तक जो था वो प्रश्नोत्तरी था, जैसे छायावाद के बारे में, तो इसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा, इन सभी सवालों को आप जरूर कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप सभी को पता ही होगा ये सब्जेक्ट जो 100 मार्क्स की होती है, 3 घंटे की एग्जाम पूछ होंगे, तो इस तरह से आप जरूर देख लीजिएगा, गद्यांश पर फोकस कीजिएगा, गद्यांश आपको पूछे जाएंगे। ओके, तो बस आज के सेशन में बस इतना ही रहने देते हैं। I hope कि मेरी बातों को आप सही तरीके से समझ चुके होंगे कि BHDE 144 में किस टाइप से पूछे जाएंगे एग्जाम में और क्या-क्या करना होगा। ओके, सो प्लीज़ आप सभी जो है ना असाइनमेंट जरूर कीजिएगा। ओके, और उसका सॉल्व असाइनमेंट आपको जो है टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आप वहाँ से भी कलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो बस आज के सेशन में इतना ही रहने देते हैं। जो भी इस चैनल में न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा। और कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, सो प्लीज़ do comment, उसके बाद अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you.